नमस्कार, inkhabar में आपका स्वागत है। कहते हैं कि मंजिल उन्हीं को मिलती है जिनके सपनों में जान होती है। पंख से कुछ नहीं होता, हौसलों से ही उड़ान होती है। इसको सच साबित कर दिखाया है उत्तर प्रदेश के जनपद bulandshahr के छोटे से गांव में किसान के घर जन्मे Pawan Kumar ने, जिनकी खूब चर्चा हो रही है। Pawan Kumar ने civil service परीक्षा 2023 में 239वीं रैंक हासिल की है। उनकी सफलता के बाद परिवार के साथ पूरे गांव में जश्न का माहौल है। पवन ने अपना सपना पूरा करने के लिए माता-पिता की मेहनत को हमेशा ध्यान में रखा। किस तरीके से पिता मजदूरी करते रहे, एग्जाम के दौरान जब मोबाइल की ज़रूरत पड़ी तो पिता और बहनों ने दिन रात मजदूरी करके पैसा जुटाया और पवन के लिए मोबाइल खरीदा। Pawan Kumar bulandshahr के थाना नरसेना ऊंचा गांव विकास खंड क्षेत्र के गांव रघुनाथपुर के रहने वाले हैं और उनके पिता मुकेश कुमार मजदूरी करते हैं। मां सुमन भी उनका हाथ बटाती है और मनरेगा के तहत काम कर लेती है। सबसे बड़ी बहन गोल्डी है, दूसरी बहन सृष्टि जो बीए कर रही है, सबसे छोटी बहन सोनिया 12वीं की पढ़ाई कर रही है। पवन ने 2017 में नवोदय स्कूल में इंटर की परीक्षा पास की थी। इसके बाद इलाहाबाद से बीए की परीक्षा की। दिल्ली में आकर के कोचिंग सेंटर में सिविल सेवा की तैयारी शुरू की। कुछ दिनों तक कोचिंग ली, लेकिन पैसा नहीं था, इसलिए बाद में उसे छोड़ दिया और सेल्फ स्टडी करते रहे।
मेरा उन सभी लोगों से कहना है जो कि फाइनेंशियल क्रंच की वजह से तैयारी नहीं कर पा रहे हैं या जो गिव अप करने की सोच रहे हैं, उनसे मेरा एक ही कहना है कि ये एग्ज़ाम लॉन्ग प्रोसेस है और इसमें कई बार ऐसा होता है कि कोचिंग की ज़रूरत पड़ती है, लेकिन जो आपके फाइनेंशियल इशूज हैं वो आपके कांस्टेंट नहीं बनने चाहिए। आप इसके लिए कई तरह से चीज़ें कर सकते हैं, जैसे एकदम ये नेसेसरी नहीं है कि आप कोचिंग करेंगे तभी आपका सिलेक्शन होगा। तो ये जो चीज़ है ना, ये मिथ है कि कोचिंग करेंगे तभी सिलेक्शन होगा। सेल्फ स्टडी बहुत बड़ा एरिया है और सेल्फ स्टडी पर रिलाई करना होगा। जो कोचिंग करते हैं उनका भी यही रहता है कि तीस परसेंट उनकी कोचिंग है, बाकी सेवेंटी परसेंट उनको अपनी जो सेल्फ स्टडी है उस पर रिलाई करना रहता है। और दूसरा चीज़, आप जैसे पार्ट टाइम जॉब भी कर सकते हैं। मेरे केस में तो ऐसी नौबत नहीं आई कि मैंने पार्ट टाइम जॉब करनी पड़, पड़ मुझे करनी पड़ी हो। इसके लिए मैं मतलब thanks करना चाहूँगा अपने माता पिता को, जिन्होंने काफ़ी फाइनेंशियल कॉन्स्टेंट्स होने के बाद भी मेरी बहनों ने, मेरे मम्मी पापा ने काफ़ी स्ट्रगल किया मेरी ये पढ़ाई सस्टेन करने के लिए। और पर्टिकुलरली इस केस में कि मेरा दो अटैम्प्ट में नहीं हुआ था, ये मेरा थर्ड अटैम्प्ट है। इसके बाद भी मुझे दिल्ली जैसे शहर में स्टे कराना और कॉन्स्टेंटली मुझे सपोर्ट करना, ये अपने आप में बड़ी बात थी। इसके अलावा मेरे दोस्त हैं जो हमेशा मेरे साथ खड़े रहे, मेरे मामा जी हैं, मेरी मौसी हैं जिन्होंने मुझे सपोर्ट किया। अ, मैं एक दोस्त का स्पेशल मेंशन करना चाहूँगा, मेरी दोस्त हैं प्रियंका, जो कि मेरी बैचमेट भी हैं, उन्होंने मुझे हमेशा हेल्प की है।
तो फाइनेंशियल रीजंस आपके कांस्टेंट नहीं बनने चाहिए। आप ड्रीम एस्पायर करो और इन ड्रीम्स को ट्रू करने के लिए आप मेहनत करो और जो फाइनेंशियल कॉन्स्टेंट्स हैं उनको उनको ओवरकम करने के लिए आप कई सारी चीज़ें आप अपने दोस्तों की हेल्प ले सकते हैं। जैसे कई बार आपको ज़रूरत है, कोई टॉपिक आपको समझ में नहीं आ रहा है, तो कोचिंग के बजाय आप अपने उन दोस्तों से संपर्क करें जो उस चीज़ के बारे में जान रहे होते हैं, आप उनकी हेल्प ले सकते हैं।
आप इस वीडियो को देख करके सोचने को मजबूर हो जाएंगे कि घर के नाम पर छप्पर है, बगल में भैंस बंधी है, यानी कि भैंस का तबेला जिसका घर है और माता-पिता मजदूर, बहनें पढ़ाई कर रही हैं। हौसला काम आया और Pawan Kumar ने अपनी मेहनत की बदौलत तीसरे प्रयास में UPSC की सबसे कठिन परीक्षा में दो सौ उनतालीसवीं रैंक हासिल करके सबको चौंका दिया। ऐसे ही एक खबर मिली पिता मुकेश कुमार को, उनके आंखों में आंसू आ गए, आवाज नहीं निकल रही है। सुनिए उन्होंने क्या कहा।
उसकी मेहनत पढ़ाई लिखाई की और हमारे उसका सहयोग परिश्रम करके उसको पैसा धेला देने के और अपनी स्थिति के आधार के मुताबिक बड़ी मेहनत करने के बावजूद उसको हमने यहाँ तक पहुँचे लेके। उसकी मेहनत जैसे भी result आया वो सब आपके। जब बारिश हुई तो पूरी पूरी रात लेकर जाए, हम एक जगह बैठ जाए सगरे परिवार के सो करके। मैंने कि बेटा देखियो हमारी क्या स्थिति है। बोले पापा नहीं मुझे पढ़ना है, ये सब बात की बात है, जो होगा स्थिति है। पूरी पूरी रात लेकर जाए, हम एक जगह बैठ जाए, कहीं बैठने को जगह सोने को नहीं। भूखे प्यासे रह के उनको मेहनत मजदूरी करके हमने उनको पढ़ाया बच्चे को यहाँ।
ठीक इसी तरीके से बहन ने जो बताया सुन करके कोई भी भावुक हो जाएगा कि कैसे मोबाइल खरीदा गया था, कैसे जब बारिश होती है छप्पर टपकता था तब वो अपने बर्तनों को अपने सिर के ऊपर रख लेते थे। उससे बचाव के लिए एक ही खाट पर पूरा परिवार जमा हो जाता था, क्योंकि बारिश से बचाव के लिए सिर पर छत नहीं था।
सर वो ऐसा ही है कि हम सब शांति माहौल में रहते थे, उसे शांति पसंद थी और हम उसने छप्पड़ में रह के पढ़ाई करी और कभी लाइट भी चली जाती थी तो वो डिबिया से पढ़ता था, डिबिया जला के।
और उस Pawan Kumar ने न सिर्फ गांव बल्कि पूरे देश में माता-पिता और परिवार का नाम रोशन कर दिया है। इस स्टोरी पर आपका क्या कहना है, कमेंट बॉक्स में जा कर के कमेंट जरूर कीजिएगा। रहिए ना बेखबर, देखते रहिए inkhabar. Thank you.